Hello everyone, good morning and welcome to our channel Ab Padhega India. तो आज है 1 अगस्त और आज के Current affairs के जितने भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आने वाले किसी भी competitive Exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर मेरा वीडियो पसंद आता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर आप वीडियो में कुछ चेंजेस चाहते हैं तब भी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। और इस वीडियो में सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में कितने बाघ रिजर्व यानी कि टाइगर रिजर्व को सी ए टी एस की मान्यता दी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 14 बाघ रिजर्व, यानी कि भारत के 14 टाइगर रिजर्व को केंद्र सरकार के द्वारा सी ए टी एस की मान्यता दी गई है। और इन 14 टाइगर रिजर्वों में शामिल है असम का Manas tiger reserve, Kaziranga tiger reserve और ओरंग टाइगर रिजर्व, वहीं मध्य प्रदेश का Satpura tiger reserve, Kanha tiger reserve और पन्ना टाइगर रिजर्व। तो इस क्वेश्चन में बात हो रही है भारत के टाइगर रिजर्वों की। तो इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उन्हें भी देख लेते हैं। जैसे कि वर्तमान में देश में कुल 52 टाइगर रिजर्व हैं और इसमें पहला टाइगर रिजर्व जिम कॉर्बेट है जो कि उत्तराखंड में स्थित है। वही भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है नागार्जुन सागर श्रीशैलम, जबकि सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है महाराष्ट्र के पेंच में स्थित है। 2019 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2967 बाघ हैं, जिसमें से सबसे अधिक बाघों की संख्या मध्य प्रदेश में है। वहाँ बाघों की संख्या 226 है। और प्रत्येक वर्ष बाघों और उनके आवासों के संरक्षण और लोगों में उसके प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाया जाता है। और इसी के मद्देनज़र वन्यजीव संरक्षण के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई जिसका नाम है world wildlife fund for nature यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, जो एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है और यह संगठन जीवों के संरक्षण के लिए कार्य करता है। इसकी स्थापना हुई थी 29 अप्रैल 1961 को और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। और इस संगठन का मुख्य उद्देश्य है वन्य जीवों का संरक्षण करना तथा पर्यावरण पर मानव के प्रभाव को कम करना। और यह संगठन 1998 से प्रत्येक 2 वर्षों बाद लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट को भी प्रकाशित करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में अकस्मात रूप से विश्व का सबसे बड़ा स्टार नीलम क्लस्टर मिला है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी श्रीलंका। तो श्रीलंका में अकस्मात रूप से विश्व का सबसे बड़ा स्टार नीलम क्लस्टर मिला है और यह नीलम श्रीलंका के रत्नापुरा के रत्न समृद्ध क्षेत्रों में से एक घर के पिछले हिस्से में मिला है और इस नई चट्टान को सेरेंडिपिटी नीलम का नाम दिया गया है। और रत्नापुर, जिसका अर्थ होता है रत्नों का शहर, और रत्नापुर को श्रीलंका की रत्न राजधानी के रूप में जाना जाता है। तो यह बात हो रही है श्रीलंका की, जो एशिया महाद्वीप में स्थित एक देश है और भारत के दक्षिण में स्थित इस देश की दूरी भारत से मात्र 31 किलोमीटर है। तो यह बात हो रही है श्रीलंका की, जिसका 1972 तक नाम सीलोन था। इसकी वर्तमान राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरा कोटे, जबकि इसकी पूर्व राजधानी थी कोलंबो, जो इसका सबसे बड़ा शहर है। प्रधानमंत्री हैं महिंद्र राजपक्षे, राष्ट्रपति हैं गोतबया राजपक्षे और करेंसी है रुपया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है BRICS counter terrorism working group की छठी बैठक किसकी अध्यक्षता में आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी भारत। तो इस आतंकरोधी कार्यदल की छठी बैठक हाल ही में 28 से 29 जुलाई तक भारत की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। 2020 में ब्रिक्स नेताओं द्वारा काउंटर टेररिज्म की जिस रणनीति पर काम करने की सहमति बनी थी, इस बैठक में उसे अंतिम रूप दिया गया है। तो यह बात हो रही है ब्रिक्स की, जो पांच देशों का एक संगठन है और इसके सदस्य देश है ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। हाल ही में ब्रिक्स श्रम और रोजगार मंत्रियों की सम्मेलन भी भारत की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। वहीं 13 जुलाई 2021 को ब्रिक्स पर्यटन मंत्रियों की बैठक भी की गई थी। साथ ही ब्रिक्स के विदेश मंत्रियों की बैठक वर्चुअली 1 जून 2021 को आयोजित हुई थी। ब्रिक्स के वित्त मंत्रियों की बैठक हाल ही में 6 अप्रैल 2021 को संपन्न हुई है। साथ ही आर्थिक और व्यापारिक मुद्दों पर ब्रिक्स संपर्क समूह का तेरहवां सम्मेलन भी भारत की अध्यक्षता में 9 से 11 मार्च के बीच में आयोजित की गई थी। और वही हाल ही में ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की पहली वर्चुअली बैठक भी भारत की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। अगला क्वेश्चन है, Will Eisner comic industry award से कौन सा भारतीय कलाकार सम्मानित हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी आनंद राधाकृष्णन। तो आनंद राधाकृष्णन, जिन्हें हाल ही में Will Eisner comic industry award से सम्मानित किया गया है।
और आनंद राधा कृष्णन को यह पुरस्कार उनकी नॉवेल ब्लू इन ग्रीन के लिए दिया गया है और यह पुरस्कार कॉमिक्स की दुनिया में ऑस्कर के बराबर माना जाता है। अमेरिकी कॉमिक्स संपादक डेव ओलब्रिज के द्वारा 1988 में आइजनर अवार्ड्स की स्थापना की गई थी और आइजनर्स का नाम प्रसिद्ध लेखक और कलाकार विल आइजनर के सम्मान में रखा गया था और इन पुरस्कारों की घोषणा हर साल सैन डिएगो कॉमिक कॉन में की जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत और इंडोनेशिया के बीच कौन सा सैन्य अभ्यास शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कॉर्पेट। तो हाल ही में भारत और इंडोनेशिया के बीच कॉर्पेट नाम से एक सैन्य अभ्यास शुरू हुआ है और यह कॉर्पेट अभ्यास का छत्तीसवां संस्करण था, जिसका 30 और 31 जुलाई को आयोजन हिंद महासागर के क्षेत्रों में किया गया था। कॉर्पेट का मूल उद्देश्य वाणिज्यिक शिपिंग, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और वैध समुद्री गतिविधियों को नियंत्रित करना है। तो इस क्वेश्चन में बात हो रही है 2021 में होने वाले सैन्य अभ्यास की। तो इस क्वेश्चन से जुड़े Current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हाल ही में कुछ सैन्य अभ्यास संपन्न हुए हैं, उन्हें भी देख लेते हैं। इसमें पहला है अभ्यास कटलेस एक्सप्रेस, जो कि हाल ही में भारत और अफ्रीका के बीच चलाया जा रहा है और यह अभ्यास 26 जुलाई से 6 अगस्त 2021 तक आयोजित किया जाएगा। वहीं दूसरा है भारत रूस के द्वारा आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र, जो 1 अगस्त से 13 अगस्त के बीच आयोजित किया जाएगा। वहीं त्रिपक्षीय अभ्यास टीटीएक्स, जो भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच आयोजित हुआ था। और हाल ही में काला सागर में संयुक्त नौसैनिक अभ्यास सी ब्रिज ड्रिल्स भी संपन्न हुआ है, जो कि यूक्रेन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संपन्न हुआ है। वही डिफेंडर यूरोप 21 सैन्य अभ्यास, जो उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो के द्वारा आयोजित किया गया था। वही द्विपक्षीय नौसैन्य अभ्यास वरुण, जो भारत और फ्रांस के बीच आयोजित होने वाला एक अभ्यास है, जो हाल ही में संपन्न हुआ है। वही एक्स डिजर्ट नाइट 2021 अभ्यास, जो कि द्विपक्षीय वायु सैन्य अभ्यास है और यह भारत और फ्रांस के बीच आयोजित हुआ था। वही अलगमडोर संयुक्त वायु सैन्य अभ्यास, जो अमेरिका और कनाडा के बीच संपन्न हुआ था। अगला क्वेश्चन है, विश्व रेंजर दिवस यानी कि वर्ल्ड रेंजर डे हाल ही में कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 31 जुलाई को।
तो हाल ही में 31 जुलाई को विश्व रेंजर दिवस मनाया गया है और यह दिवस ड्यूटी के दौरान मारे गए या घायल हुए रेंजरों की याद में और दुनिया की प्राकृतिक और सांस्कृतिक विरासत की रक्षा के लिए रेंजर्स के बलिदान के सम्मान में इस दिवस को मनाया जाता है और इस दिवस को प्रत्येक वर्ष 31 जुलाई को मनाया जाता है। 1992 में आज ही के दिन यानी कि 31 जुलाई को इंटरनेशनल रेंजर फेडरेशन की स्थापना हुई थी। विश्व रेंजर दिवस अंतर्राष्ट्रीय रेंजर महासंघ के द्वारा बनाया गया था और पहली बार 2007 में इसका आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस सदन में नारियल विकास बोर्ड संशोधन विधेयक पारित हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राज्यसभा। तो राज्यसभा में नारियल विकास बोर्ड संशोधन विधेयक हाल ही में पारित हुआ है और नारियल विकास बोर्ड अधिनियम 1979 में संशोधन के लिए इस विधेयक को पारित किया गया है, जिसका मुख्य उद्देश्य है नारियल की खेती के क्षेत्रों का विस्तार तथा किसानों के विपणन की सुविधा उपलब्ध कराना ताकि वे लाभान्वित हो सके। और इस विधेयक बोर्ड के सदस्यों की संख्या पहले चार थी, जो अब बढ़कर छः कर दी गई है। तो इस विधेयक को पारित किया गया है राज्यसभा में, जो संसद का ऊपरी सदन है, जबकि लोकसभा निचली प्रतिनिधि सभा है। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या 245 होती है, जिसमें 12 सदस्य भारत के राष्ट्रपति के द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं और इन्हें नामित सदस्य भी कहा जाता है। अन्य सदस्यों का चुनाव होता है। राज्यसभा में सदस्य प्रत्येक छह सालों के लिए चुने जाते हैं, जिनमें एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्षों में सेवानिवृत्त होते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शुरू मिशन निर्यातक बनो किस राज्य की पहल है? तो यह पहल राजस्थान की है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राजस्थान। तो हाल ही में राजस्थान में मिशन निर्यातक बनो पहल की शुरुआत की गई है और इस अभियान का मुख्य उद्देश्य छह चरणों में उन स्थानीय व्यापारियों को पंजीकृत करना है और उनका समर्थन करना है जो विदेशों में अपने व्यापार का विस्तार करना चाहते हैं और इसमें प्रशिक्षण से सहायता, आवश्यक दस्तावेज हासिल करना, राजस्थान निर्यात संवर्धन परिषद में पंजीकरण और यहाँ तक कि व्यापार संचालन में भी सहायता इत्यादि शामिल है। तो यह अभियान राजस्थान में शुरू हुआ है, जिसकी राजधानी है जयपुर, जो कि पिंक सिटी नाम से जाना जाता है। मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, राज्यपाल हैं कलराज मिश्रा।
और हाल ही में राजस्थान में तीन टाइगर रिजर्वों को जोड़ने वाला टाइगर कॉरिडोर बनाने की घोषणा की गई है। यहाँ पे वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड भी स्थापित किया जाएगा। मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना भी राज्य राजस्थान की योजना है। साथ ही मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना भी शुरू की गई है, जो गरीब बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करने के लिए शुरू की गई है। साथ ही विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी यहाँ बनाए जाने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, नुपुर चतुर्वेदी किस पेमेंट सिस्टम की नई सीईओ बनी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बिल पे। तो नुपुर चतुर्वेदी जो हाल ही में बिल पे की नई सीईओ नियुक्त हुई है। बिल पे जिसका पूरा नाम भारत बिल पेमेंट सिस्टम है और इसने हाल ही में नुपुर चतुर्वेदी को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। इससे पहले नुपुर चतुर्वेदी पेयू और एयरटेल पेमेंट्स बैंक के पूर्व कार्यकारी और छोटे और मध्यम व्यवसायों के लिए कंट्री हेड थी। तो 1 अप्रैल 2021 को एनपीसीआई, जिसने सभी बीबीपीएस जनादेश को भारत बिल पे लिमिटेड नामक एक नई स्थापित सहायक कंपनी को हस्तांतरित कर दिया था, जो प्रभावी रूप से अपने स्वचालित बिलिंग व्यवसाय को अलग कर रही है और यह 2013 में स्थापित हुआ था। आज का लास्ट क्वेश्चन है, अर्थ गार्डियन श्रेणी में NatWest group earth heroes award किसे प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा option A, Satpura tiger reserve. NatWest group earth heroes award 2021 से सम्मानित किया गया है और यह टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में स्थित है, जिसने हाल ही में सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन के लिए अर्थ गार्जियन श्रेणी में नेटवेस्ट ग्रुप अर्थ हीरोज का पुरस्कार जीता है। तो यह पुरस्कार सतपुड़ा टाइगर रिजर्व ने जीता है, जिसे हाल ही में यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर स्थलों में शामिल किया गया है। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व होशंगाबाद जिले में 2130 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और यह डेक्कन बायोजियोग्राफी क्षेत्र का भी हिस्सा है। तो यह टाइगर रिजर्व स्थित है मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में। मध्य प्रदेश जिसकी राजधानी है भोपाल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल है मंगूभाई छगन भाई पटेल, नेशनल पार्क है वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान।
मध्य प्रदेश के उत्तर में उत्तर प्रदेश, पूर्व में छत्तीसगढ़, दक्षिण में महाराष्ट्र, पश्चिम में गुजरात तथा उत्तर पश्चिम में राजस्थान स्थित है। तो यहाँ बात हो रही है मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के Current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उन्हें भी जान लेते हैं। जैसे कि हाल ही में मध्य प्रदेश के सतपुड़ा टाइगर रिजर्व और नर्मदा नदी के भेड़ा घाट और लमेटा घाट को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में शामिल किया गया है। वहीं यूनेस्को ने ऐतिहासिक शहरी परिदृश्य परियोजना में मध्य प्रदेश का ओरछा और ग्वालियर को शामिल किया है। साथ ही मध्य प्रदेश एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में प्रथम स्थान प्राप्त किया है और हाल ही में यहाँ पे आयुष आधारित देवरण्य योजना शुरू की गई है। तो यह था आज के Current affairs का top ten important question. Video पसंद आता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा।